NMC rule and regulations for MBBS abroad. आज हम डिस्कस करेंगे MBBS abroad कैसे चूज करें ऑप्शन।
हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि NMC का रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है अब्रॉड स्टूडेंट्स के लिए, जो जो बच्चे अब्रॉड MBBS करना चाहते हैं उनके उनके लिए रूल क्या है। तो ये रूल 18 नवंबर 2021 को आया था, मतलब 18 नवंबर 2021 से लागू हो रहा है ये रूल। तो और इस ये NMC का रूल क्या है, जो बच्चे पहले ही एडमिशन ले चुके हैं 18 नवंबर 2021 से पहले, वो एम सी एम सी आई के रूल में आते हैं, और जो 18 नवंबर 2021 के बाद एडमिशन लिए वो NMC के रूल में आते हैं। तो NMC के रूल के अकॉर्डिंग कोई भी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट जो भी होगा उनके लिए पहला पॉइंट है मिनिमम कोर्स 54 मंथ्स का होना चाहिए। और <clears throat> दूसरा पॉइंट ये है कि उसको 12 month internship, 12 month internship same college से होना चाहिए। तीसरा पॉइंट ये है कि मीडियम ऑफ कोर्स जो होना चाहिए वो इंग्लिश में होना चाहिए। कुछ कुछ कॉलेज हैं रसिया में जो फर्स्ट से थर्ड ईयर तक इंग्लिश में करवाएगा और कुछ थर्ड ईयर से सिक्स्थ ईयर तक रशियन में कराएगा, तो ये ऐसे वैलिड नहीं होगा। लेकिन अब धीरे धीरे सारा रसिया का कॉलेज भी इंग्लिश एजुकेशन में भी आ रहा है। तो आपको ऐसे से बच के रहना है और आपको पता करके रखना है कि कौन सा बाइलिंगुअल नहीं है, बस मोड ऑफ एजुकेशन बस इंग्लिश होना चाहिए, वही NMC मानेगी। फोर्थ पॉइंट ये है कि उसमें ऑल मैंडेटरी सब्जेक्ट होना चाहिए, मतलब कि हर मतलब कि टोटल 19 सब्जेक्ट तुम्हारे 6 ईयर के ड्यूरेशन में होना चाहिए। NMC का फिफ्थ रूल है जो आपको डिग्री मिले उसके साथ साथ आपको उस नेटिव कंट्री में प्रैक्टिस करने का वो लाइसेंस दे, ये फिफ्थ रूल है। एंड सिक्स्थ रूल है कि आपको जब आप इफ़ इंडिया वापस आना चाहते हैं तो आपको 12 मंथ इंडिया में इंटर्नशिप करना पड़ेगा। सेवेंथ रूल है इंडिया में आपको लाइसेंस लेने के लिए FMGE या फिर नेक्स्ट का एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू that time. तो अभी तो FMGE चल रही है, अब इफ़ आगे ईयर में नेक्स्ट आएगा तो आपको नेक्स्ट देना पड़ेगा, ये अकॉर्डिंग टू NMC rules है। तो कैसे पता करें कि कोई कॉलेज NMC या WHO verified है या नहीं, तो सिंपली इसके लिए आपको ब्राउज़र पे जाना है और लिखना है डब्ल्यू डॉम्स।
और सबसे ऊपर जो आएगा उस पर क्लिक करना है, सर्च पे क्लिक करना है, world directory of medical schools. जैसे कि आपका कोई कंट्री चूज़ करना है, जैसे आप कजाकिस्तान चूज़ किए या रसिया चूज़ किए, तो मैं कजाकिस्तान चूज़ कर रहा हूँ। के ए ये रहा कजाकिस्तान, क्लिक किया और सर्च किया, ठीक। तो अब इसमें मेरे को देखना है, जैसे मेरा कॉलेज है semi medical university, university semi medical university के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि <clears throat> स्कूल टाइप कौन सा है, पब्लिक है या प्राइवेट है, ईयर ऑफ कब स्टार्ट हुआ, 1952 में हुआ, आ, कौन से लैंग्वेज में पढ़ाता है, रशियन, कजाक, इंग्लिश सब पढ़ाता है, क्लिनिकल ट्रेनिंग्स कितना है। तो मेरे कॉलेज का one of the best college है ये कजाकिस्तान का, तो ये इसमें क्लिनिकल ट्रेनिंग 50 टू 74 परसेंटेज पढ़ाता है ये, और कब से क्या हुआ और सब कुछ आपको इसमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कौन सा डिग्री देता है, कितने सेवन ईयर का, सिक्स ईयर का कौन सा देता है। ये सेवन ईयर इंक्लूडेड है, तो ये इंटर्नशिप के साथ का बता रहा है, लेकिन मेरा फाइव ईयर का कोर्स है। और ई सी एफ एम जी या मतलब कि आप यूरोप में जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं, ये भी यहाँ पे है, तो आप एलिजिबल हैं यूरोप में अप्लाई करने के लिए। डब्ल्यू एच ओ वेरीफाइड है।